नमस्कार आप देख रहे हैं जेजेन नीज़ और मैं हूँ आपके साथ निधे बिश्ट हरिद्वार में कोरोना की नेगेटिव फर्जी रिपोर्ट घोटाले में अब सियासी रंग चड़ने लगा है इस सियासी संग्राम में वर्तमान मुख्य मंत्री तीरत सिंग रावत और पूर्व मुख्य मंत्री तिवेंदर सिंग रावत आमने सामने नजर आ रहे हैं और दोनों ही इस घोटाले को एक दूसरे के कारेकाल का बता रहे हैं घोटाले की गैंद को एक दूसरे के पाले में डालने से सियासी बहस को भी हवा मिल गई है। इस घोटाले के सामने आने के बाद BJP में भी सियासत तेज हो गई है तो वहीं कॉंग्रिस ने भी प्रदेश सरकार पर जम करने साना साधा है। बहरहाल ये घोटाला किसी के भी कार काल का हो लेकिन इससे घटना करम के बाद प्रदेश में सियासी हलचल तेज हो गई और दो सीम के आमने सामने आने से सियासी गलियारे में खूब चर्चा हो रही है। का है तो भही पूर्व मुख्यमंतरी का बयान भी मुख्यमंतरी तीरत सिंग रावत के खिलाव ही नजर आ रहा है। कि मामला किसके समय का है। उन्होंने कहा कि एक तरह से हत्या प्रयास का मामला है। पूर्व मुख्यमंतरी से इस मामले की सच्चाई से जाच करने का अनुरोध किया है। उन्होंने कहा कि जनता के सामने इस बात का खुलासा होना चाहिए कि ये फरजी वाड़े का मामला किस दौरान यानि किस समय का है। पूर्व सियम यहीं नहीं रुके। उन्होंने आगे कहा कि मुझे ऐसा ध्यान है कि कोट में राज्य सरकार को निर्गेश दिये थी इसमें। टेंडर हमारे समय में नहीं हुआ यदि टेंडर हुआ होगा तो मेला प्रबंदन की द्वारा हुआ होगा। नोटिफिकेशन हमारे समय में हुआ था जो एक एप्रेल से तीस एप्रेल तक था। इस घोटाले में अब प्रदेश कॉंग्रेस भी कूद गई है। कोविट जांच फरजी वाड़े में मुख्य मंतरी तीरत सिंग रावत और पूर्व मुख्य मंतरी तरवेंदर सिंग रावत के बयानों पर कॉंग्रेस ने प्रदेश सरकार पर निशान असादा है। पार्टे के प्रदेश उपाध्याक्ष सूरेकान धस्माना ने कहा कि इस पूरे प्रकरण में बड़े लोगों के लिप्त होने की पूरी आशनका है। तो फिलाल आजके इस खबर में बस इतना ही बाकी की खबरों के लिए बने रही है। जे जेन नीउस के साथ नमस्कार।